hay friend, sahara kitchen में आपका स्वागत है। आज हम जा रहे हैं चावल की खीर बनाने। तो ये खीर बनाना बहुत ही आसान है और झटपट में बन के तैयार हो जाता है। तो आज हम आपको सिखाएंगे एकदम माप से kheer kaise बनाया जाता है, बिना झंझट के एकदम लाजवाब kheer आप बना के तैयार कर सकते हैं। तो आइए देखते हैं ये kheer कैसे बनता है, बनाना शुरू करते हैं। तो kheer बनाने के लिए यहाँ पे हमने लिया है एक लीटर दूध। दूध को हमने अच्छे से गर्म करके रखा हुआ है और एक लीटर दूध के लिए हमने लिया है दो मुट्ठी चावल। तो एक लीटर दूध लेना है तो दो मुट्ठी चावल उसमें आपको एकदम माप के हिसाब से लगेगा। तो चीनी भी हमने माप से ही लिया है, जैसे दो मुट्ठी चावल है उसमें जाएगा चार मुट्ठी चीनी। चीनी आप अपने हिसाब से ले सकते हैं, जैसे कम मीठा कर सकते हैं। बारीक कटा हुआ नारियल, बादाम, काजू और किशमिश, ये सब ड्राई फ्रूट आप अपने हिसाब से ले सकते हैं। थोड़ा सा हमने लिया है ये कूटा हुआ इलायची, आप चाहें तो पाउडर भी ले सकते हैं। गैस पे हमने दूध को रख दिया है गर्म होने के लिए। तो सबसे ख़ास बात यह है कि दूध में हमने पानी नहीं डाला है। अगर आप अच्छा kheer खाना चाहते हैं तो दूध में पानी ना डालें, उससे kheer जो है अच्छा नहीं बनेगा। तो यहाँ पे ये देखिए चार हिस्सा जैसे एक लीटर में दूध होता है तो इसमें से एक हिस्सा दूध ख़त्म हो गया है, मतलब जल गया है, और तीन हिस्सा जो दूध बच गया है तो गाढ़ा हो गया है। तो अब इसमें हम डाल देते हैं ये चावल। चावल हमने दस मिनट पहले भिगो के रखा हुआ था। चावल जो है बहुत ही अच्छे से फूल गया है और ये जो छोटा वाला चावल रहता है वही चावल है। आप किसी भी चावल में kheer जो है बना सकते हैं। तो चावल को हमने दूध में डाल दिया है। अब इसे चला के अच्छे से मिक्स कर लेते हैं ताकि चावल जो है नीचे चिपकने ना पाए। तो इसे मिला दें और मिलाने के बाद 10 से 12 मिनट के लिए चावल को पका लेंगे, या जब तक पकाएं तब तक चावल जो है अच्छे से पक न जाए। तो 10-12 मिनट हो गए हैं और चावल जो है मैं आपको चेक करके दिखाती हूँ कि पका है कि नहीं। तो इस तरह से हम थोड़ा सा चावल इसमें से ले लेते हैं। ये देखिए इस तरह से हम चेक करने के लिए चावल निकाल लेंगे। तो यहाँ पे एक चावल मैं उठा लेती हूँ और इसको हाथों से ऐसे दबा के देखेंगे तो ये चावल जो है बहुत ही अच्छे से एकदम चिपक गया। ये देखिए एकदम मतलब चावल जो एकदम पक गया है। तो सबसे ख़ास बात ये है कि चावल बिना पकाए आप इसमें चीनी ना डालें, उससे क्या होगा कि चावल जो है एकदम ऐसे आपका कांच का कांच ही रह जाएगा और पकने ना पाएगा। चावल को दूध में अच्छे से पका लें तब उसमें चीनी को डालें। अब इसमें जाएगा ये सब ड्राई फ्रूट। तो पहले मैं सब नारियल को डाल देती हूँ। ये देखिए सब नारियल इसमें डाल देते हैं और ये जो किशमिश, काजू और बादाम थोड़ा थोड़ा इसमें से हम डालेंगे और थोड़ा सा हम बचा लेते हैं ताकि बाद में हमें काम आएगा। तो यहाँ पे सब में से मैं थोड़ा थोड़ा डाल देती हूँ और इतना मैं बचा लूँगी।
तो इसे चला के अच्छे से मिक्स कर लेते हैं और मिलाने के बाद इसे हम मीडियम आंच पे तीन से चार मिनट के लिए इसे पका लेंगे और बीच बीच में चलाते रहना है। तो अगर ये kheer बनाने का तरीका आपको पसंद आए तो प्लीज़ Video को लाइक और हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा, भूलिएगा मत। तो इसे तीन से चार मिनट हो गए हैं और इसे हमने चलाते हुए kheer को पकाया है। आप देख सकते हैं ये kheer जो है बहुत ही अच्छे से तैयार हो गया है। बस इसमें एक ही चीज़ डालना बाकी है। तो चलिए अब इसमें हम डाल देते हैं इलायची जो हमने कूट के रखा हुआ है। आपको भी इस बात का ध्यान रखना है कि जब kheer बन के तैयार हो जाए तब इसमें इलायची डालें। तो इलायची को हमने कूट लिया है, आप चाहें तो इलायची का पाउडर भी डाल सकते हैं। कूटा हुआ इलायची हो या पीसा हुआ इलायची हो, kheer में इलायची का खुशबू बहुत ही अच्छा आता है। तो जब तक kheer आप खा के ख़त्म नहीं करेंगे तब तक इसका खुशबू जो है घर में गूंजता रहेगा। तो चलिए ये kheer हमारे बन के लाजवाब तैयार हो गया है। अब इसको गर्मा गर्म खाइए या ठंडा करके खाइए, खाने में kheer तो मज़ा आ जाता है, लेकिन ठंडा करके kheer खाएंगे ना तो बहुत ही लाजवाब का लगेगा। मुझे तो ठंडा kheer बहुत ही पसंद आता है। तो लीजिए अभी इसके ऊपर से हम किशमिश, काजू और ये सब बादाम डाल देते हैं। अगर इस तरह से kheer बनाएंगे माप के हिसाब से तो सब लोग अंगुलियाँ चाट चाट के खाएंगे और आपकी तारीफ़ करेंगे, वाह कितना लाजवाब ये kheer बनके तैयार हुआ है। तो ये kheer बनाने का तरीका आपको कैसा लगा प्लीज़ हमें कमेंट में लिख के ज़रूर बताइएगा, भूलिएगा मत। तो चलिए फिर मिलते हैं अगले Video में। Video देखने के लिए शुक्रिया।